नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो russia ukraine के बीच में जो चल रहा संकट है उसको लेकर अब जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, विशेष रूप से UK और usa, उन्होंने ऐसा लग रहा है कि एक नया फ्रंट यहाँ पे ओपन कर दिया है। इस नए फ्रंट के माध्यम से ये लोग यहाँ पर arctic के एरिया में अपनी Military Presence को बढ़ाने वाले हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इकोनॉमिक टाइम्स की यह खबर आज से दो दिन पहले सामने आई थी, UK is going to step up the military presence in the Arctic Ocean. And साथ ही में ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, usa ने भी आज से तीन दिन पहले ये अनाउंसमेंट करी, with eyes on Russia, US military prepares for an Arctic future. तो सबसे पहले तो बात करेंगे कि ये वाला जो यहाँ पर एक नया फ्रंट ओपन हो रहा है ये किस तरीके से यहाँ पे महत्वपूर्ण बन सकता है। ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि इस पूरी की पूरी प्रक्रिया में दोनों के दोनों जो देश हैं वो यहाँ पे विशेष रूप से क्या-क्या चीजें कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. Also अगर आप लोग Unacademy की स्कॉलरशिप पाना चाहते हैं तो इस कॉम्बैट में हिस्सा लेना डेफिनेटली नहीं भूलना है। ये होगा अप्रैल थ्री को सुबह ग्यारह बजे और इसमें एनरोल करते टाइम आप लोग यूज कर सकते हैं मेरा कोड ANIUPSC, राइट। सो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ब्रिटेन के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं मिस्टर बेन वॉलेस, इन्होंने रिसेंटली ये वाला स्टेटमेंट दिया कि ब्रिटेन जो है वो अपनी Military Presence Arctic के इलाके में रीइंफोर्स करने वाला है। और इन्होंने यहाँ पे अपने कारण को बड़े ही साफ शब्दों में बताया कि because यहाँ पे russia का जो इन्वेजन हुआ है ukraine का, इसी के चलते हम लोग यहाँ पे अपनी मिलिट्री की जो प्रेजेंस है उसको काफी ज्यादा बढ़ाने वाले हैं। नाउ ये वाला जो स्टेटमेंट था इन्होंने कब दिया? सो हाल ही में जो ब्रिटेन के डिफेंस सेक्रेटरी हैं मिस्टर बेन वॉलेस, ये विजिट कर रहे थे नॉर्वे में। यहां पे आप देख पा रहे होंगे ये वाला जो मैंने पिन मार्क किया है, ये नॉर्वे का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड एरिया है जो कि डायरेक्टली ओपन होता है, आप यहां पे देख सकते हैं Arctic ओशन में। और ये वाला जो एरिया है दोस्तों, ये वाले एरिया का जो नाम है आप यहां पे देख पा रहे होंगे, this is called as Bardufoss. ये जो एरिया है बार्डोफोस का, यहाँ पे नॉर्वे के भी मिलिट्री बेसेस हैं और इसके अलावा यहाँ पे कई सारे अन्य नाटो कंट्रीज के मिलिट्री बेसेस भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इन्होंने यहाँ पर साफ-साफ कहा कि ये वाला जो पूरा का पूरा क्षेत्र है ये हमारे कम्युनिकेशंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे व्यापार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे ट्रैवल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमारे फ्रीडम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड that is why हम लोग यहाँ पर अपनी Military Presence को और भी बढ़ावा देने वाले हैं। ये एक cold weather training base area है जहां पे ब्रिटेन की रॉयल एयरफोर्स भी यहाँ पे तैनात हुई हुई है, ब्रिटेन की आर्मी भी और साथ में रॉयल नेवी के हेलीकॉप्टर क्रूज भी आपको देखने को मिल जाते हैं। यानी कि ब्रिटेन की तीनों की तीनों जो सेनाएं हैं वो आपको यहां देखने को मिल जाती हैं। नाउ ये बेसिकली इनके द्वारा यहां पे साफ-साफ कहा गया है कि we are underlining a commitment to increase the amount of surveying we do across the sea and the land. आप ऐसा मान लीजिए कि अभी तक जो ब्रिटेन के सामने, जो russia के सामने जो फ्रंट ओपन करने की बात चल रही थी वो यहां पर आपको मालूम होगा वो मेनली पोलैंड के थ्रू ओपन करने की बात चल रही थी। लेकिन अब जो है अगर ये वाला फ्रंट यहां पे ओपन हो जाता है तो ये एक तरीके से एक सी वाला, एक समुद्र वाला फ्रंट होगा जो कि हमें पहली बार देखने को मिलेगा नाटो के रूप से अगेंस्ट the Russia. Now बल्कि इन्होंने यहाँ पे साफ साफ कहा है कि हम लोग यहाँ पे एक परमानेंट मरीन स्ट्राइक ग्रुप रखने वाले हैं, यानी कि एक ऐसा ग्रुप रखा जाएगा जिसको कभी भी अगर जरूरत पड़ेगी तो वो russia के ऊपर अटैक कर पाएगा। ये वाला आप एरिया देखिए, यहां से russia की जो टेरिटरी है that is very very close, यहीं पर जाकर के आप russia को सीधा सीधा यहाँ पे अगर आपको अटैक करना है तो कर सकते हैं। एंड इसी एरिया में इन्होंने यहाँ पे ये बेसिकली कमिटमेंट करी है, we are going to effectively permanently have a marine strike group permanently active in the Nordics. तो नॉर्डिक्स यहाँ पे जो कंट्रीज कौन सी कौन सी होती हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, आइसलैंड है, नॉर्वे है, फिनलैंड है, स्वीडन है और डेनमार्क है। नाउ इसमें इवन दो स्वीडन और फिनलैंड इवन दो ये नाटो की मेंबर कंट्रीज नहीं है, लेकिन क्योंकि ये UK और यूएस की अच्छी दोस्त मानी जाती हैं तो ये लोग भी यहाँ पे इनका समर्थन कर रहे हैं। आप यहाँ पे देखिए कि इन्होंने साफ साफ कहा है कि हमारे जो मिलिट्री टाइज हैं वो नॉर्डिक कंट्रीज के साथ पहले भी काफी अच्छे चल रहे थे और अब आज के टाइम पे हम उन्हीं मिलिट्री टाइज का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे russia के खिलाफ अपना जो अग्रेशन है वो और बढ़ावा देने वाले हैं। बल्कि नॉर्वे ने तो यहाँ पे साफ साफ इनको सपोर्ट किया है। जो नॉर्वे के यहाँ पे डिफेंस सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है ऑड रॉजर एनोक्सन, इन्होंने कहा है as a member of NATO but also as a member of Russia they want कि यहाँ पे और यहाँ पे जो एक्टिविटी है वो बढ़ाई जाए। इन्होंने साथ में ये भी कहा कि UK is our most important ally in Europe as well. बल्कि आप यहाँ पे देखिए हैरानी वाली बात क्या है कि मैंने आपको बताया कि इवन दो स्वीडन और फिनलैंड यहाँ पे नॉन नाटो कंट्रीज हैं, नॉन मेंबर कंट्रीज हैं, लेकिन फिर भी इन्होंने भी अपने कई सारे ट्रूप्स को तैनात किया हुआ है नॉर्वे के बहुत ही उत्तर के इलाकों में जाकर के, जहां पे लगभग तीस हजार सैनिक जो कि तैनात किए गए हैं, जिसमें मैक्सिमम जो सैनिक हैं वो नाटो कंट्री से आए हैं, लेकिन इसमें स्वीडन और फिनलैंड से भी आपको सैनिक देखने को मिल जाते हैं, जो कि बेसिकली दिखाता है कि ये सारी की सारी कंट्रीज यहाँ पे एकजुट होकर, एक साथ होकर russia के खिलाफ एक नया फ्रंट यहाँ पे खड़ा कर रही हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं आज से कुछ दिन पहले एग्जैक्ट यहाँ पर जो ये वाली एक्सरसाइज शुरू हुई थी ये चौदह मार्च को शुरू हुई थी और ये वाली जो एक्सरसाइज है ये एक अप्रैल यानी कि आज तक ये एक्सरसाइज चलने वाली है। ये वाली एक्सरसाइज जो कि नाटो की बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज मानी जाती है, ये arctic के इलाके में कंडक्ट करी गई। इसका नाम है कोल्ड रिस्पॉन्स 2022। इस एक्सरसाइज में फिनलैंड और स्वीडन ने भी हिस्सा लिया। अगेन इवन दो ये लोग हिस्सा नहीं है नाटो के, लेकिन फिर भी इन्होंने इस मिलिट्री एक्सरसाइज में नाटो के साथ हिस्सा लिया। ये आप यहां पे देख सकते हैं, cold response 2022 NATO's largest Arctic exercise in 30 years continues in Norway. पिछले 30 वर्षों में, पिछले तीन दशकों में नाटो ने कभी भी इतने बड़े पैमाने पर कोई अभ्यास यहाँ पे सैन्य अभ्यास नहीं किया था, जो कि आज यहां पे देखने को मिल रहा है। इसमें आप देखिए अप्रॉक्सीमेटली तीस हजार सैनिक हैं, दो सौ बीस एयरक्राफ्ट हैं, पचास वेसल्स हैं और सत्ताईस कंट्रीज, पच्चीस नाटो की और दो स्वीडन फिनलैंड यहां पे आके आपको देखने को मिल जाती हैं। नाउ दूसरी साथ में खबर यह भी आती है कि केवल russia को यहां पे एक फ्रंट UK और नाटो इधर से ही पेश नहीं कर रहा, यानी कि केवल वेस्टर्न साइड से ही पेश नहीं कर रहा, बल्कि russia के ईस्टर्न साइड से भी USA अपना एक फ्रंट पेश कर रहा है। I think आप लोग समझ चुके होंगे कि ये वाला जो फ्रंट है वो USA पेश कर रहा है Alaska की तरफ से। नाउ यहां पे देखिए ये russia का आपका पड़ जाता है ईस्टर्न बॉर्डर, और यहां पे as you can very very clearly see ये आपका Alaska है, और इस Alaska में जो USA का बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड पोर्ट माना जाता है, पोर्ट ऑफ नोम के नाम से है, वेरी वेरी फेमस पोर्ट। यहां पर जो USA की फेडरल गवर्नमेंट है बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर रही है so that port of Nome जो है उसका जो है एक्सपेंशन हो सके। और इसके चलते इस पूरे के पूरे पोर्ट को ये लोग यहाँ पे कोस्ट गार्ड की एक्टिविटी को बढ़ाना चाहते हैं, नेवी वेसल्स की एक्टिविटी को बढ़ाना चाहते हैं। और यहाँ पे मकसद भी यही है कि russia के ऊपर इस तरफ से भी हम लोग जो है अग्रेशन और दबाव बनाने की पूरी की पूरी कोशिश कर सकें। नाउ इस मैप को ध्यान से देखिएगा कि ये आपकी russia की पूरी की पूरी कंट्री है, right, this is over Russia over here. और इस russia को काउंटर करने के लिए एक तरफ तो इधर से आ गया usa और इधर से आपकी बाकी NATO countries including UK, Norway, Sweden वगैरह वगैरह, ये सब लोग भी आकर आपको russia को एक तरीके से यहाँ पे एनसर्कल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर usa ने क्या किया हुआ है, एक तो पोलैंड में अपने कुछ ट्रूप्स हैं और Ukraine में काफी सारे यहाँ पर ये लोग जो हथियार भेज रहे हैं, और इधर से अब लोग यहाँ पर भी ये इस पूरे के पूरे तरीके से यहाँ पे इसको एनसर्कल करने की कोशिश करी जा रही है। सो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया है जो कि हमें देखने को मिल रही है and this is not very very good. अगर आप देखें इस पूरे के पूरी चीज के चलते जो ये युद्ध है या फिर जो ये संकट है ये और भी ज्यादा बढ़ सकता है। देखते हैं क्या होता है। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जो भी आपको लगे डेवलपमेंट के बारे में प्लीज बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा, Unacademy आपके लिए लेकर आई है Plus और आइकॉनिक कोर्सेज, जिसमें कि आपको अगर डिस्काउंट चाहिए दोस्तों तो please use the referral code ANIUPSC। इसके माध्यम से आप अपनी तैयारी यहाँ पे बड़ी आसानी से शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको ये वाले CSE बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे, मेरे द्वारा भी आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे। और साथ ही में Unacademy आपके लिए डेडिकेटेड टेस्ट सीरीज लेकर आई है, इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं। एंड ऑल्सो Unacademy के स्टोर्स भी ओपन हो चुके हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। Stay tuned and stay safe.